Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. कैसे हैं आप सभी लोग? तो इस वीडियो में बताने वाला हूं एक नॉन आईआईटी कॉलेज के बारे में, that is IIIT Delhi। ठीक है, तो उसका एडमिशन पोर्टल ओपन हो चुका है। तो जो भी लोग एमटेक में एडमिशन लेना चाहते हैं और आईआईटी में सीट उनको नहीं मिल पा रही है, if the feel कि यार मेरी रैंक उतनी अच्छी नहीं है या फिर उतना मतलब मैं परफॉर्म नहीं कर पाया हूँ, पता नहीं आईआईटी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, या फिर सेकेंड जनरेशन आईआईटीज़ की अगर मैं बात करूँ स्टिल, तो अगर सेकेंड जनरेशन आईआईटीज़ से भी मैं कुछ ये बेटर कहूँगा, IIIT Delhi है, IIIT Hyderabad है, ये डेफिनेटली बेटर है। IIIT Hyderabad तो बहुत सारे आपके ओल्ड आईआईटीज़ के जो टॉप के कॉलेजेस हैं उनसे कम्पीट करता है। So similarly we have IIIT Bangalore, IIIT Delhi and BITS colleges as well. So they are really good. ठीक है, मैं सेकेंड जनरेशन आईआईटी से बेटर ही मानूंगा। ठीक है, इन कॉलेजेस को बस फीस थोड़ा सा ज़्यादा रहता है टू बी ऑनेस्ट। ठीक है, बट इट्स ओके, आपको लोन वगैरह मिल जाता है and placements are really very awesome, अच्छी होती है। ठीक है, तो मैं अभी बात करता हूँ IIIT Delhi के बारे में। तो एमटेक एडमिशन जो है वो चालू हो चुका है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है भाई एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है फ्रॉम फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल। ठीक है, काफ़ी अच्छा कॉलेज है, मैं आपको इसका प्लेसमेंट भी दिखाऊंगा and literally just trust me, बहुत ही जल्दी बहुत अच्छा इसने परफॉर्म किया है। IIIT Delhi लिटरली मतलब आईआईटीज़ के साथ कम्पीट कर रहा है, ओल्डर आईआईटीज़ के साथ साथ आ रहा है। अगर मैं दिल्ली में बात करूं तो IIT Delhi के बाद यही है एक अच्छा कॉलेज। ठीक है, DTU N S I Ts are there, but just because they are very old as compare to IIIT Delhi, तो आपको लग सकता है कि हाँ दे आर बेटर। बट अगर आपको पता चलेगा कि जिस तरीके से प्लेसमेंट्स चल रही हैं, जिस तरीके का इनका करिकुलम है, जिस तरीके की इनके मैं बोलूँ कि चीज़ों को लिया जाता है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा मिलेंगी। ठीक है, प्रॉपर इंडस्ट्री ओरिएंटेड अप्रोच है। ठीक है, तो काफ़ी ऑसम कॉलेज है। DTU NSIT के आप टक्कर का एकदम मान सकते हो, जो अभी 10 साल पहले 11 साल पहले ही बन करके आया था और एकदम से टक्कर दे रहा है। ठीक है, और कहीं ना कहीं बेटर परफॉर्म भी कर रहा है। ठीक है, so this is IIIT Delhi. तो जैसे कि मैंने बोला फोर्टीन अप्रैल से शुरू हो चुकी है। ठीक है, तो इसका खास बात पता है क्या है IIIT Delhi का, most of its program are computer science oriented. कहने का मतलब है इसके जितने भी प्रोग्राम्स है, be it in BTech और एमटेक, वो कहीं ना कहीं कंप्यूटर साइंस से रिलेट करते हैं। एमटेक ये अप्लाई कर, ये आपको आ, क्या बोलते हैं, प्रोग्राम जो है वो ऑफर करता है ईसी में भी, सीबी में भी, सीबी इज कंप्यूटेशनल बायोलॉजी, वहाँ पर भी आपका आपको सीएस का बहुत सारा पार्ट देखने को मिलेगा। ठीक है, अगर आप इसके बीटेक के कोर्सेज देखोगे, वैसे थोड़ा ऑफ टॉपिक जा रहा है, तो आपको रियलाइज होगा that how much they are into the core CS वाला पार्ट, कि उसके सीएस के एप्लीकेशन निकाल निकाल के इन्होंने डिफरेंट ब्रांचेस बना दिए। अभी दिखाऊंगा स्पेशलाइजेशन भी आपको ये मल्टीपल प्रोग्राम्स, मल्टीपल स्पेशलाइजेशन आपको प्रोवाइड करेगा when you will pursue MTech and CSE over here. ठीक है, तो डेट्स आपके सामने है भाई, लास्ट डेट इज मई 6 और मई 8 को उन स्टूडेंट का एग्जाम होगा जो नॉन गेट बेसिस पे एंट्री लेना चाहते हैं। देखो यार, बेसिकली यहाँ पर जो एंट्री है that is there are two modes to that. One is you can use your GATE score, 2020, 21, 22 का कोई भी आप गेट स्कोर यूज कर सकते हो। एंड द अदर बीइंग कि अगर आपको लग रहा है यार कि शायद मैं उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा, या फिर अगर आपने गेट नहीं दिया है, ठीक है, कि मतलब 2020, 21, 22 का उतना अच्छा स्कोर नहीं है आपका, या फिर आ, आपको लगता है कि यार स्कोर तो ख़राब हो गया, या फिर मैंने दिया ही नहीं है, then you can use this non GATE entry, ठीक है, जिसमें खुद एग्जाम लेंगे आपका और उस एग्जाम का सिलेबस एग्जैक्टली गेट के जैसा है, ठीक है। एग्जाम नहीं दिया है तो थोड़ा सा आप पढ़ सकते हो भाई, अच्छे से पढ़ना, ठीक है। और अगर आपने एग्जाम दिया हुआ है तो यार थोड़ा सा और प्रैक्टिस कर लीजिए कुछ दिन और कुछ देखिए, आप थोड़ा सा अच्छे से प्रिपेयर करिए, बिकॉज इसके बाद भी जैसे अभी IIIT हैदराबाद का गया है, आईएसआई का एग्जाम होगा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो बिट्स एचडीबी एग्जाम होगा, ठीक है। सो अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं यार, ठीक है, एग्जाम तो होते रहेंगे, तो आप अपनी प्रिपरेशन को बंद मत रखिएगा, प्रिपरेशन रखिए अपनी, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बोला दो मोड में है, चाहे नॉन गेट एंट्री लो या गेट एंट्री, दोनों के बारे में अच्छे से बताता हूँ, ठीक है। तो आप जाकर के अप्लाई कर सकते हो। तो मैं M Tech C S C specialization directly open up करता हूँ, ठीक है, आपको मिलेगा सीधा ये पेज ओपन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कौन-कौन सी स्पेशलाइजेशन ये प्रोवाइड करता है। M Tech in C S C with specialization in A I, data engineering, information security, mobile computing and without any specialization. Okay, so this is going to be, this is going to be the page. Okay, अब टोटल सीट्स की अगर मैं बात करूं, there are total 110 seats for GATE. जो लोग गेट के थ्रू अप्लाई करेंगे, ठीक है, उनके लिए 110 सीट्स हैं, ठीक है, मतलब जो भी गेट के थ्रू एडमिशंस होंगे, there will be 110 students which will be taken and 39 students will be taken from non GATE entry, that is जो ये खुद से टेस्ट लेंगे। और ये जो टेस्ट होगा ये IIIT दिल्ली में ही होगा, एट्थ ऑफ मई को IIIT दिल्ली में होगा, ठीक है। Okay, so I guess I am correct with the date, एक बार फिर से चेकआउट कर लेते हैं। Yes, entrance test eighth of May को होगा, ठीक है। देखो भाई, यहाँ पे सीट डिस्ट्रीब्यूशन इनका दे रखा है, इन्होंने बोला हुआ है कि, अ, आपको डायरेक्ट कोर सीएस ब्रांच में एडमिशन दिया जाएगा, ठीक है, रेदर देन किसी भी specialization. Later on you can just get into the specialization, ठीक है, जिसमें भी आपको जाना आप उसमें जा सकते हैं। ओके, तो जैसे कि मैंने बोला गेट वाले स्टूडेंट्स के लिए 2020, 21, 22 वो जब आप अप्लाई करोगे दम एकदम तब आपके लिए ऑप्शन आएगा कि आप गेट एंट्री के साथ जाना चाहोगे या नॉन गेट के साथ। तो नॉन गेट के लिए एडमिशन का जो टेस्ट होगा पहले ही बताया 8 मई को होगा, और जिनका है उनको टेस्ट देने की कोई ज़रूरत नहीं है, जिनके पास गेट स्कोर अच्छा खासा है, ठीक है। अच्छा खासा नॉट इन द सेंस कि भाई आप बोल रहे हो कि सर 800 है, भाई आईआईटी मिल जाएगा, ओल्ड आईआईटी मिल जाएगा। And even I am not saying कि भाई, आ, आपका एकदम, आ, 500 है then you are going for it, no. अगर आपका गेट स्कोर जो है नियरली, आ, मैं कहूँ 550 प्लस भी जा रहा है Apply, check out. 550 plus भी अगर जा रहा है, because this year as I have told you many times, जबकि गेट स्कोर है वो कम रहे हैं, ठीक है, तो 550 प्लस पे भी you must apply for this. Okay, just check it out. Okay, ठीक है, तो ये सब चीज़ें अप्लाई करने वाली चीज़ें हैं, जो जो चीज़ें रहेंगी, ठीक है। तो फीस इसकी अच्छी खासी है भाई, भाई मैंने पहले भी बोला है, आईआईटी के अलावा जो कॉलेजेस हैं हमारे, ठीक है, जो अच्छे कॉलेजेस हैं, दे हैव गुड फीस, मतलब तकरीबन डेढ़ लाख के आसपास आपको हर सेमेस्टर में पे करना पड़ जाता है, कुछ इस तरीके से रहता है, ठीक है। तो इधर भी अगर मैं देखूं तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा, बेसिकली आपको लिंक प्रोवाइड कर रखा है, ठीक है। एक ही कैटेगरी में आप अप्लाई कर सकते हो, बी इट गेट और नॉन गेट कैटेगरी, ठीक है। ओके, तो सिलेक्शन प्रोसेस, प्रोसेस जैसे कि मैंने अभी बताया आपको क्या रहेगा आपका, दोनों ही है, गेट वाला है या नॉन गेट वाला है, ठीक है। नॉन गेट के लिए आपका सिलेबस जो है एग्जैक्टली मैंने ब-, पहले भी बताया भाई, जैसा आपका गेट का सिलेबस था एग्जैक्टली वही रहने वाला है, चाहे तो आप खोल के देख सकते हो, एकदम वही रहेगा। एट्थ ऑफ मे को होगा नाइन ए एम, सुबह नौ बजे, एंड प्लेस विल बी नौ बजे आपको पहुंचना है, सॉरी नौ बजे आपको पहुंचना है। दस से बारह टेस्ट होगा, दस से बारह, दो घंटे का टेस्ट रहेगा, नीड नॉट वरी, सिलेबस लेकिन सेम है, ठीक है। और फिर वेन्यू आपको बताया IIIT दिल्ली का ही है, दैट मीन, दैट मीन्स आपका कॉलेज में ही टेस्ट होगा, उनके बेसिस पे मेरिट लिस्ट बनेगी और जो भी है then they will finally offer you the seats one by one. अगर उनकी सीट्स खाली रहती हैं तो they will be creating further rounds depending upon that, कि भाई फर्स्ट राउंड में अगर सीट्स वैकेंट रह जाती है देन सेकंड राउंड सेकंड में रह जाती है, then third fourth and similarly later on हो सकते हैं और भी ज़्यादा। ओके, फीस की मैं बात कर लूँ तो देखो भाई आपके सामने है टोटल फीस जो है, आ, मैं बोलूँगा college fees, basically tuition fees जो है वो है आपकी कितना, यहाँ पे एग्जैक्टली दे रखा है, ट्यूशन फीस इज 4.6 लाख, ठीक है, ओवरऑल, जिसको हमने, जिनको, जिसको इन्होंने तीन पार्ट्स में डिवाइड करके ये लेंगे आपसे, first semester, second semester and third semester के स्टार्टिंग में। Okay, and then later on you are having some alumni fee, security that you can see, ठीक है। तो भाई कॉस्टली तो थोड़ा सा है and that will be for all the good colleges apart from IIT, चाहे आपका IIIT हैदराबाद है, बैंगलोर है, ठीक है, चाहे वो बिट्स कॉलेज ही क्यों ना हो, ठीक है। सो अच्छे कॉलेजेस हैं यार, मतलब ठीक है थोड़ा सा लोन लेना पड़ सकता है and you get an decent loans as well. यार पहले ही साल में बहुत आराम से चुका सकते हो अगर आप थोड़ा सा सेविंग करो, ठीक है। और गेट के बेसिस पे जा रहे होगे तो स्कॉलरशिप डेफिनेटली मिलेगी, और अगर आप नॉन गेट एंट्री से यहाँ पर जाओगे IIIT दिल्ली में, then there will be no scholarship for you, ठीक है, आपके लिए स्कॉलरशिप नहीं होगा, स्टाइपेंड नहीं होगा AICTE वाला, ठीक है। ओके, सो जो भी गेट के थ्रू जाएंगे उनको स्कॉलरशिप मिलेगी।
Okay, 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 so this was all. Okay, अगर मैं बात करूँ इंटर्नशिप की डिटेल्स की, तो यहाँ पर ये मैंने ओपन कर रखा है ऑलरेडी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, basically for M tech students internship, internship जो फर्स्ट ईयर के एंड में आपको थोड़ा सा मिलता है मौका, 2-3 महीने जो भी है, एवरेज, हाईएस्ट और मीडियन स्टाइपेंड भी दे रखा है आपको डायरेक्टली कि कितना कितना रहा भाई। एवरेज वाज 33, ठीक है, हाईएस्ट वाज 83 एंड मीडियन वाज 35,000, ठीक है। तो भाई नॉट बैड, अच्छा है भाई, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो ये इंटर्नशिप में नहीं, ये फुल टाइम में इतना अर्न कर रहे होंगे, so it's better you go for this. Okay, अगर आपको लगता है कि आपका 6 से कम है या फिर और भी कम है, then you must go for such kind of stuff यार, मतलब मास्टर्स ज़रूरी बन जाता है, ठीक है। आपको और थोड़ा जानने को मिलता है, आप अपना स्किल सेट और बढ़ाते हो। जब तक आप स्किल सेट नहीं बढ़ाओगे तो आगे नहीं बढ़ पाओगे, ठीक है। ओके, सो ये था इंटर्नशिप डिटेल के बारे में, और मैं आपको दिखाता हूँ इसके प्लेसमेंट डिटेल्स भी, ठीक है। मैंने एग्जैक्टली वो पेज खोल के रखा हुआ है, ठीक है, आप जाकर के पोर्टल पे चेकआउट भी कर सकते हो, ठीक है, एक एक चीज़। सो यहाँ पे देखिए, बहुत बढ़िया चीज़ है, ये 2020 से 21 वाला है, ठीक है, अभी रिसेंटली वाला चल रहा है, so they do not, they have not disclose it yet, but आप देख सकते हो एमटेक में हाईएस्ट पैकेज कितना है, इट वाज 50 LPA, ठीक है, that was overall, because BTech में भी किसी का नहीं था, बीटेक में highest was 39 LPA only, in MTech it was 50 LPA, ठीक है। परसेंटेज अगर मैं बात करूँ कितने स्टूडेंट प्लेस हो रहे हैं, तो भाई अंडर ग्रेजुएट में ये देखो, ये सारे C S C, C S A M, C S D, C triple S, ये सारे कंप्यूटर साइंस से ओरिएंटेड इन्होंने प्रोग्राम चला रखे हैं, ठीक है। बहुत मज़ेदार प्रोग्राम्स है, अगर आपको कोई बीटेक में एडमिशन लेना चाह रहा हो, कोई जूनियर हो, you can definitely suggest, very good college, ठीक है। तो सी एस सी का तो 100% for under graduate, post graduate की मैं बात करूँ, सी एस सी में 98.36। What does it mean? There are some students who are left, that doesn't mean that exactly, it means बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो मास्टर्स के लिए फर्दर जा रहे हैं, बिकॉज टू बी ऑनेस्ट जो IIIT Delhi है, from research point of view as well, it is great college, literally great. मैंने बहुत सारे लोगों से बात की हुई है और पता चलता है, in fact I know one of my senior who is in Harvard Medical School right now after PhD from what your IIIT Delhi, he has gone to Harvard Medical School, ठीक है। कंप्यूटर साइंस में उसका पर्सन का एमटेक था, ठीक है, वो भी किसी टायर 3 कॉलेज से, ही pursued PhD from this college, और अभी हार्वर्ड मेडिकल स्कूल में वो क्या कर रहे हैं, पोस्ट डॉक अपना कर रहे हैं। तो बहुत अच्छा सिनेरियो है। नियरली, uh, मैं बोलूँगा every faculty over here is a PhD, ठीक है, और वो भी टॉप इंस्टीट्यूट से। कुछ आपको आईआईटी से भी मिलेंगे, कुछ आपको आईआईएससी से मिलेंगे, और बहुत सारे आपको बाहर की यूनिवर्सिटीज़ से मिलेंगे। सो बहुत ही अमेजिंग एनवायरनमेंट है, रिसर्च एनवायरनमेंट बहुत तगड़े वाला है, ठीक है। आपको बाहर जाने का मौका मिल सकता है, बढ़िया पीएचडी के ऑप्शंस मिल सकते हैं आपको बाहर से करने के, ठीक है। सो बहुत ही अच्छा कॉलेज है यार, अप्लाई करिए, मैंने आपको बताया भाई, ठीक है। अ, Six May is the last date if I am not wrong to apply for this, ठीक है। तो अप्लाई करिए। एंड एट्थ मई को उन लोगों के लिए, उन लोगों के लिए जिनको कि नॉन GATE CS एंट्री देनी है, नॉन गेट एंट्री से जाना है, उनका टेस्ट होगा आठ मई को। सो बी प्रिपेयर्ड, अच्छे से प्रिपेयर करते रहिए, ठीक है। सो ये सारी डेट्स यहाँ पर मेंशनड है। काफ़ी अच्छा कॉलेज, मैं फिर से बोल रहा हूँ बिकॉज आई नो आई मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूँ। I have seen the environment, I have heard a lot about it. ये बहुत ही जल्द मतलब N S I T, D T U जो वहाँ के टॉप कॉलेजेस हैं उनको भी पीछे छोड़ देगा, अपार्ट फ्रॉम IIT Delhi अगर मैं बात करूँ, ठीक है। तो गो चेक इट आउट और अप्लाई गाइज, बहुत अच्छा कॉलेज है, you will not regret the decision. Thank you guys for watching this video.